2022 एंड से लेकर और 2027 बड़े काम का रहने वाले हैं ये पाँच वर्ष, और इनमें विशेष रूप से एक वर्ष ऐसा रहेगा जो आपकी काया को पलट देगा, जो आपके जीवन में खुशियाँ भर देगा, जो आपके लिए उन्नति के मार्ग खोल देगा, जो आपकी इच्छा शक्ति को मजबूत बनाएगा। कहते हैं ना कि हमारा Golden Period कब आएगा, तो यह जो Golden Period होगा इसकी शुरुआत इन पाँच सालों में से कोई एक वर्ष के अंदर होगी, जो मैं भी आपको वीडियो में बताऊंगा। हमारे साथ जुड़े रहिए। आज के विचार के बारे में बात कर लेता हूं। मनुष्य की बुद्धि में ये जो मैं नाम का अंध अहंकार है, ये एक ऐसा वायरस है जो उसकी बुद्धि की सकारात्मक ऊर्जा को धीरे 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 नष्ट कर देता है, उसकी पॉजिटिव सोच को नष्ट कर देता है, और धीरे धीरे मनुष्य उसी प्रकार से तबाह हो जाता है जिस प्रकार से कंप्यूटर के अंदर जब कोई वायरस आ जाए तो वो उसको नष्ट कर देता है। इसलिए जो मैं नाम का अहंकार है इसको बाहर निकाल फेंकिए। अगर आप अपने सामने, अपने लोगों के सामने झुक जाओगे तो ऐसा नहीं है कि कोई आपकी बहुत नाक नीची हो जाएगी। अगर आप अपने घर के लोगों से जीत भी जाओगे तो ऐसा नहीं है कि आपको कोई गोल्ड मेडल मिल जाएगा। इसलिए दोस्तों, life is all about compromise. आपको अपने जीवन में मैं की भावना को त्याग देना चाहिए, क्योंकि मैं पतन का कारण होता है। ये आज का विचार है। कोशिश करिएगा इसको फॉलो करने की, हम भी करने की कोशिश करते हैं अपनी दैनिक जीवन में। और जो कुछ जितनी नॉलेज मुझे है उतना तो मैं आपको बताने का प्रयास करता ही हूँ, बाकी तो एक से एक बड़े-बड़े ज्ञानी इस दुनिया में बैठे हैं। यह जो वर्ष 2023, 24, 25, 26, 27 है, इसमें मिथुन राशि के बारे में आज मैं विशेष रूप से चर्चा करूंगा, क्योंकि यह एक ऐसी राशि है जिसका बहुत बड़ा प्रभाव इस सौर मंडल के ऊपर देखने को मिलता है। इस राशि के जो स्वामी हैं वो हैं बुध ग्रह, एक चंचल ग्रह, वाक शक्ति प्रदान करने वाले ग्रह, एक ऐसे ग्रह जो आपको सही और गलत की पहचान कराते हैं, एक ऐसे ग्रह जो आपके स्वभाव को चंचल बनाते हैं, डिसीजन मेकिंग पावर को स्ट्रांग करते हैं, जो सूर्य के इर्द गिर्द बहुत फास्ट मूव कर जाते हैं, जो इन बारह राशियों में परिवर्तन बहुत जल्दी करते हैं। बुध एक ऐसे ग्रह हैं, यदि ये स्वयं राशि के हों, मूल त्रिकोण राशि में हो, मित्र राशि में हो, अच्छी जगह पर बैठे हों, तो ये अकेला ग्रह ही आपके वारे न्यारे कर देता है। और इस राशि के जो मित्र ग्रह हैं वो शनि हैं, शुक्र हैं, गुरु के साथ सममित्रता है, सूर्य के साथ सम, मंगल के साथ सम, चंद्र के साथ ये शत्रुता का व्यवहार रखते हैं, ऐसा इनका आचार व्यवहार है। अब आपके लिए किस रूप में ग्रह प्रभावित होंगे वो मैं आपको बताऊंगा। नमस्कार करता हूं, स्वीकार करिए, अपना आशीर्वाद हम पर बनाए रखिए। सभी माताओं बहनों बहनों से यही कहना चाहूँगा, अपनी दुआओं में हमें याद करें, क्योंकि बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद बना रहे तो इससे बढ़िया तो कुछ भी नहीं है। इसलिए आप भी हमारे लिए कामना करिए। दोस्तों, मैं वीडियो की शुरुआत करता हूं और आपको बताता हूं कि वर्ष 2023, 2024 और 2025 आपके लिए Golden Period के रूप में रहेगा। अब उसका कारण मैं आपको बता देता हूं। शनि महाराज अभी एट प्रेजेंट 17 जनवरी 2023 तक अष्टम भाव में चल रहे हैं, आयु के घर में चल रहे हैं, तो आयु में वृद्धि करने का काम कर रहे हैं। परंतु अष्टम भाव में शनि महाराज अपने भाग्य स्थान से बारहवें में चल रहे हैं और ज्योतिष के नियम अनुसार यदि कोई भी ग्रह अपनी राशि से ट्वेल्थ हाउस में चला जाए तो वह अच्छा फल नहीं दे पाता, उसके फल में कमी आती है। ऐसा ही ग्रह गोचर यहां पर बना हुआ है शनि का अपनी राशि से बारहवें। 17 जनवरी 2023 को ये कुंभ राशि में गोचर करेंगे और कुंभ राशि शनि की अपनी प्रिय राशि है, मूल त्रिकोण राशि है। वो राशि है जिसमें जाकर के इनको बल मिलता है, इनको अथा ताकत मिलती है और यहां ये ढाई वर्ष तक भाग्य के घर में रहेंगे। आपके लिए ये है समय Golden Period. आपके लिए वर्ष 2023 अप्रैल से लेकर के वर्ष 2024 की अप्रैल तक गोल्डन, गोल्डन और Golden Period की कैटेगरी में मैं रखना चाहूंगा। जी हां, बहुत महत्वपूर्ण वर्ष, निर्णायक वर्ष आपके लिए रहने वाला है। इसलिए बिल्कुल भी कोताही मत बरतिएगा, ध्यान से सुनना, मेहनत करना उस अनुसार। इस एक वर्ष ये तो है ही गोल्डन, और 17 जनवरी से और 2025 एंड मतलब मिड तक, अगले वर्ष 17 जनवरी 2023 से ये ढाई साल विशेष आपकी काया को पलटने वाले रहेंगे। इन ढाई सालों में आपको जो सबसे बड़ा लाभ मिलेगा वो प्राप्त होगा आपकी सरकारी नौकरी में, आपके व्यापारिक क्षेत्र में, आपके कार्य की सिद्धि में, पुलिस केस मुकदमे इत्यादि के क्षेत्र में, और साथ में आपके धार्मिक जीवन में, आपके पिता और पौत्र प्राप्ति के सुख के रूप में, साथ में विदेशों से संबंधित अटके हुए कार्यों के दृष्टिकोण से ग्रह गति आपके लिए काफी पॉजिटिव बनेगी।
बहुत अच्छा है। अभी पिछले ढाई वर्षों से आपको रिजल्ट तो मिले हैं, पर आपसे मेहनत बहुत कराई है शनि ने। अब यहाँ पर जो शनि फल देंगे, ये मेहनत कम और फल ज़्यादा। कहते हैं ना, तपस्या का फल मीठा होता है। तो यहाँ जो तपस्या अब आपकी चल रही है, इसका अगले साल से समय आ रहा है 2023 से फल मिलने का, वारे न्यारे होंगे। अब इसका दूसरा एक और कारण है कि देवगुरु बृहस्पति, क्यों मैंने Golden Period कहा एक साल, कि अप्रैल 2023 में देवगुरु बृहस्पति लाभ स्थान में गोचर करेंगे और लाभ में मेष राशि में आ जाएंगे और इनके पास जिम्मेदारी होगी पत्नी के सुख की, इनके पास जिम्मेदारी होगी आपके कैरियर कर्म की, आजीविका की, प्रमोशन ट्रांसफर की, और रहेंगे लाभ में। इसका मतलब इन दोनों चीज़ों में लाभ देंगे। आपका कोई रिश्ता पक्का हो सकता है, आपका यदि कोई डिस्प्यूट चल रहा है तो उसको दूर करने का काम यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति करेंगे। और इतना ही नहीं, देवगुरु बृहस्पति संतान को, बुद्धि को, उन्नति को, प्रबंधन को, नीति को, शास्त्र कला को, शास्त्र ज्ञान को, आपके यश को भी देख रहे हैं, तो इन चीज़ों में भी बढ़ोतरी करेंगे। तो यह जो एक वर्ष रहेगा ये वारे न्यारे वाला रहेगा। इस एक वर्ष में बहुत बड़ा रिलीफ मिलेगा, क्योंकि शनि की जो ढैया आपके ऊपर चल रही है यह भी पूर्ण रूपेण 17 जनवरी 2023 को समाप्त हो जाएगी। इसके बाद 2025 मिड में और 2027 के अंत तक शनि महाराज आपके लिए कर्म भाव पे रहेंगे, उस स्थान पे रहेंगे जिस स्थान के ये स्वयं कारक होते हैं। और कोई भी ग्रह अपने कारक स्थान में रहे और राशि के स्वामी का मित्र हो तो वो फल अच्छा दे जाता है। ऐसी परिस्थिति आपके लिए बन रही है। तो ये जो ढाई वर्ष हैं फिर आखिरी के, ये भी बहुत पॉजिटिव मुझे दिखाई पड़ रहे हैं। इसमें विशेष रूप से आपको सरकार से संबंधित लाभ प्राप्त होगा, नौकरी ट्रांसफर प्रमोशन से होगा। और यदि आपकी सरकारी नौकरी नहीं लग पा रही है, बहुत प्रयास कर रहे हैं, तो इस वर्ष में उन विद्यार्थियों को भी जॉब लग जाएगी जो काफ़ी समय से संघर्षरत हैं। तो दोस्तों ये है मिथुन राशि का फल। आपकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। मैं पानीपत में, अंबाला में, चंडीगढ़ में और बॉम्बे में सितंबर 2022 में उपस्थित रहूंगा। शेड्यूल आपके सामने चल रहा है, आप इसे फॉलो कर सकते हैं, हमें संपर्क कर सकते हैं। अभी आपसे इजाज़त चाहता हूं, इजाज़त दीजिए। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, आप सबके लिए खुशखबरी। ज्योतिष आचार्य MANVENDER RAWAT जी अब सितंबर के महीने में आपके शहर में रहेंगे। 20 सितंबर पानीपत, 21 सितंबर अंबाला, 22 सितंबर चंडीगढ़, 24 से 28 सितंबर तक मुंबई में रहेंगे। Kundli दिखाने के लिए संपर्क करें nine eight double nine triple eight four double three seven zero double one eight zero five four six one. नमस्कार दोस्तों, आप सबके लिए खुशखबरी। ज्योतिष आचार्य MANVENDER RAWAT जी अब सितंबर के महीने में आपके शहर में रहेंगे। 20 सितंबर पानीपत, 21 सितंबर अंबाला, 22 सितंबर चंडीगढ़, 24 से 28 सितंबर तक मुंबई में रहेंगे। Kundli दिखाने के लिए संपर्क करें nine eight double nine triple eight four double three.